वाह, लुकिंग ब्यूटीफुल, स्वादिष्ट यम्मी लड्डू। तो चलिए इस लड्डू को फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं। देखते हैं ये लड्डू कैसे बनी है। इसके लिए ये इसके INGREDIENTS हैं। मूंग दाल है एक कटोरी, देसी घी है कटोरी में, कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं स्मिता स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel recipes Rani Smita में। तो चलिए फटाफट से लड्डू, मूंग दाल के लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। ये है चीनी, जितना मूंग की दाल है उतना ही चीनी है। चीनी को हम मिक्सी में पीस लिए हैं, मिक्सी जार में मिक्सी में पीस लिए हैं। अब आगे का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। गैस ऑन करेंगे, इस पर रखेंगे कढ़ाई, कढ़ाई गर्म हो जाएगी तो इसमें जो मूंग दाल है बिना घी का ऐसे ही ट्रांसफ़र कर देंगे रोस्ट करने के लिए। और low to medium, low to medium आंच पे इसे हम चलाते हुए, कंटिन्यू चलाते हुए रोस्ट कर लेंगे रेड होने तक। जब तक इसमें सोनपन की जो खुशबू आती है भीनी भीनी सी, जब तक वो ना आने लगे, देखने में समझ में आ जाएगा कि ये भुन गया है, रेड ब्राउन इस टाइप का हो जाएगा। तो ये भुन करके और इसका वेट भी लाइट हो जाएगा। ये जब उठाया जाएगा तो इसका वेट लाइट हो जाएगा, यानी कि बिल्कुल हल्का हो जाएगा। तो समझ लीजिए कि दाल भुन गई है। इस तरह से भी, इस तरह से लड्डू बनाने में कम घी में बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बन करके तैयार हो जाती है। इस तरह से बेसन के भी लड्डू बनाई जा सकती है, चने की दाल को इसी तरह से रोस्ट करके। तो देखिए जिस तरह से हम मूंग की दाल के लड्डू बना रहे हैं उसी तरह से बेसन के लड्डू यानी कि चने की दाल के लड्डू भी बनाई जा सकती है। तो अब हम इसी में, इसी दाल में जो ड्राई फ्रूट्स है इसे हम ट्रांसफ़र कर देंगे, साथ में ये भी रोस्ट हो जाएगा, अलग से रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब जो ये लावा है मखाना, इसको भी इसमें हम ट्रांसफ़र कर देंगे और इन सबको एक साथ भून लेंगे। आधा से ज़्यादा जब मूंग की दाल फ्राई भुन गई है, रोस्ट हो गई है, तब हमने ड्राई फ्रूट्स इसमें मिक्स किया है ताकि साथ में सब कुछ रोस्ट हो सके, अलग से टाइम ना लगे। अभी अभी कढ़ाई गर्म है तो सबसे पहले दाल और जो काजू बादाम है उसको निकालेंगे, उसके बाद मखाने को निकालेंगे। तो थोड़ी देर मखाना और रोस्ट हो जाएगा। ये देखिए ये बिल्कुल फूट जा रही है हाथ से, तो ये रोस्ट हो गया। अब इन सबको हम मिक्सर जार में पीस लेंगे। एक फाइन पाउडर, पाउडर के रूप में इसे हम पीस लेंगे जो कि तैयार हो जाएगा।
अब इसी कढ़ाई में हम लेंगे दो चम्मच देसी घी, जिसमें हम किशमिश गरी को फ्राई कर लेंगे। इसको हमें पीसना नहीं है। और कुछ ग्रेटेड कोकोनट है, कटिंग के कटिंग कोकोनट भी है, ग्रेटेड कोकोनट भी है, इन सबको हम देसी घी में फ्राई कर लेंगे और इसको हमें पीसना नहीं है, ये ऐसे ही रहेगा। तो लीजिए, दाल, kaju, मूंग की दाल, kaju, badam, makvana एक साथ हम पीस करके ले ले आए हैं। इसका पाउडर तैयार हो गया है। मूंग दाल का पाउडर यानी मूंग दाल की बेसन तैयार हो गई है, जो कि अब हमें भुनना नहीं है। बेसन भुनने का झंझट ख़त्म। इस तरह से दाल को भून करके भी लड्डू बनाई जाएगी ना, बहुत स्वादिष्ट लड्डू बनती है। और ये लड्डू बेसन भूनने के लड्डू से कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। आप लोग इसे मेरी तरीके से एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें जो हम गरी, किशमिश और grated coconut, cutting coconut, grated coconut, kishmish को जो हम फ्राई किए हैं वो इसमें मिक्स कर देंगे, उसको पीसना नहीं है। अब चीनी पाउडर, शुगर पाउडर जो हम पीस के रखे थे चीनी को, उसमें भी यहाँ पर मिक्स कर देंगे। अभी कढ़ाई गर्म है, गैस ऑफ था, गैस को फिर से ऑन कर लेंगे। और जितना लड्डू बनाने के लिए हमें देसी घी की ज़रूरत है वो सारे घी इस कढ़ाई में हम ट्रांसफ़र कर देंगे गर्म होने के लिए। गैस को लो कर देंगे और जो चीनी और मूंग दाल का बेसन, ड्राई फ्रूट्स को पीस करके हम जो पाउडर तैयार किए हैं वो सबको इसमें थोड़ा-थोड़ा करके इसी घी में ट्रांसफ़र करते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। इकट्ठा नहीं पलटना है, थोड़ा-थोड़ा डालना है, थोड़ा-थोड़ा चलाते जाना है। इस तरह से क्या होगा कि कम घी में ज़्यादा बेसन मिक्स होगा और लड्डू बनाने के लिए तैयार हो जाएगा। अगर सारा बैटर जो है हम इकट्ठा डाल देंगे तो वो अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा घी में और घी की भी ज़्यादा आवश्यकता पड़ेगी, अच्छी तरह से लड्डू बन नहीं पाएगा। इसलिए थोड़ा-थोड़ा मिक्स करना है और फिर मिलाते हुए जाना है, मिलाते जाना है। इस तरह से जिस तरह से हम कर रहे हैं इस तरह से कम से कम घी में लड्डू बन करके तैयार हो जाएगी। वैसे आवश्यकता अनुसार ही घी को मिलाना है। यहीं पर हम मिक्स कर देंगे छोटी इलायची का पाउडर खुशबू के लिए, फ्लेवर के लिए। और इसी तरह से हमें देसी घी में बेसन को मिक्स करना है और इसी में चीनी भी है, तो जो लड्डू बनाने के लिए जो एक सार सा बनाना है वो यहाँ पर तैयार हो जाएगा। और अब इसको हम थाली में पलट लेंगे ठंडा होने के लिए। हालांकि अभी भी ये गर्म है, पर थाली में हम पलट लेंगे ठंडा होने के लिए। और जो लड्डू बनाई जाएगी वो थोड़ी गरम-गरम में ही बनाई जाएगी। तो वो ट्रांसफ़र करते वक्त जो है मेरा कैमरा बंद था, इसलिए थाली में ट्रांसफ़र करते वक्त, थाली में पलटते वक्त हम कैच नहीं कर पाए। और इतना लड्डू जब बना लिए तब मुझे याद आया कि कैमरा बंद है, तो फिर फटाफट से हम कैमरे को ऑन किए। तो उतना वीडियो का जो क्लिप था छूट गया है। तो कुछ नहीं, उसे जो बेसन को हम कढ़ाई में ट्रांसफ़र किए थे, देसी घी में मिक्स किए थे जिस बेसन को, जिस बैटर को, वही हम थाली में ट्रांसफ़र कर लिए हैं, कुछ ज़्यादा नहीं किए। तो इतना लड्डू बन गया। अब इस तरह से हम अपने मन साइज़, अपने मनपसंद साइज़ के अनुसार लड्डू बना सकते हैं। बड़ा बनाइए, छोटा बनाइए। वैसे कोशिश करनी चाहिए कि थोड़ी छोटी साइज़ रहे, क्योंकि कभी-कभी लोगों को जब किसी को दीजिए ना तो तोड़ते हैं, ये वो करते हैं, तो ऐसे एक खाने में आसानी होगी। इसलिए कोशिश करनी चाहिए कि छोटी-छोटी, सुंदर-सुंदर, खूबसूरत खूबसूरत लड्डू बना करके तैयार कर लेने, कर लेना चाहिए। तो देखिए इसी तरह से लड्डू, ये लड्डू बनाना बहुत आसान है। अगर इसमें घी ज़्यादा पड़ जाएगा तो भी लड्डू नहीं बनेगी, घी कम हो जाएगी तो भी लड्डू नहीं बनेगी। एक जो, एक जो बहुत आ, याद नहीं आ रहा, जैसे हाँ, एक परफेक्ट लड्डू जो बनकर के तैयार होती है उस तरह से लड्डू नहीं तैयार होगी। या तो वो गीला हो जाएगा तो फैलने लगेगा, अगर सूखा हो जाएगा तो टूट जाएगा, मतलब बिखर जाएगा। तो इसमें लड्डू में उतनी ही घी की मिक्स करना चाहिए जितने में लड्डू बन जाए और ना ही बिखरे ना ही फैले। तो ये मेरा बिल्कुल एक्यूरेट है, ये लड्डू बहुत ही सही माप से बनी है और आप लोग भी इस तरह से बनाइएगा। एक कटोरी चीनी, एक कटोरी मूंग की दाल, हाफ कटोरी थी देसी घी, ड्राई फ्रूट्स अपने अपने आवश्यकता के अनुसार, अपने पसंद के अनुसार या अपनी ज़रूरत के अनुसार मिक्स कर सकते हैं। तो ये लड्डू बन गई। आप सभी बताइएगा लड्डू कैसी लगी। अगर लड्डू पसंद आई होगी तो आप लोग वीडियो को, लड्डू को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे होंगे तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा फैमिली फ्रेंड में। फ़ोन में बात करते वक्त ये लड्डू रेसिपी देखिए, दीपावली पर बनाइए। गणेश भगवान को बेसन के लड्डू बहुत पसंद है और मूंग की दाल की बेसन के लड्डू बनाइए तो क्या ही कहने, बहुत बहुत खुश हो जाएंगे गणेश भगवान, साथ में लक्ष्मी माँ भी। तो इस मूंग की दाल के लड्डू को आप लोग बनाइएगा, खुद खाइएगा, फैमिली फ्रेंड्स को भी खिलाइएगा और मेरे वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले और आप सभी मेरे वीडियो को फटाफट से देख लें। मैं बहुत ही आसान, बहुत ही सिंपल, बहुत ही इजी रेसिपी बनाने की कोशिश करती हूँ जो कि गांव में, छोटे-छोटे घरों में, हम मिडिल क्लास जैसे घरों में रेसिपी को बनाई जा सके और फुल फैमिली खाई जा सके। तो आप लोग, मेरी कोशिश ये होती है और आप लोगों की कोशिश होनी चाहिए कि अपनी इस प्यारी सी सिस्टर को सपोर्ट करके आगे बढ़ाएं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए be safe, be alert, thank you. ये लड्डू बन करके तैयार हो गई है, फटाफट से आप लोग भी ले लीजिए खाने के लिए। वाह, लुकिंग सो ब्यूटीफुल, स्वादिष्ट, यम्मी। तो आप लोग भी फटाफट से खाइए और वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना ना भूलें।
Thank you.